Hello friends, welcome to my YouTube channel. Exercise 4.4 से क्वेश्चन नंबर टू करेंगे। सॉल्व द फॉलोइंग. नीचे तीन क्वेश्चन दे रखे हैं आपको, इन्हें सॉल्व करना है। ए पार्ट देखिए, the teacher tells the class, teacher बच्चों को बताती है क्लास में, that the highest marks obtained by a student in her class is twice the lowest marks plus seven. Teacher कहती है कि जो हाईएस्ट मार्क्स आए हैं ना जिस बच्चे के, वो लोवेस्ट मार्क्स का डबल और प्लस सेवन के बराबर है। The highest score is 87 और टीचर ने यह भी बता दिया कि जो हाईएस्ट स्कोर है वो 87 है। तो what is the lowest score, तो बताइए लोवेस्ट स्कोर क्या होगा। तो जो चीज हमें यहाँ पे निकालनी होती है उसे हम लेट करते हैं सबसे पहले। तो let the lowest score is equal to L. यहाँ पे एक्स वाई जेड एल वगैरह कुछ भी मान सकते हो आप, वो कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है। मैंने लोवेस्ट स्कोर को एल मान लिया। देन हाईएस्ट स्कोर, तो फिर हाईएस्ट स्कोर कितना हो जाएगा। लैंग्वेज फिर से देखिए एक बार। The teacher tells the class that the highest marks obtained by a student in her class is twice the lowest marks plus seven, यानी जो लोवेस्ट मार्क्स हैं उसका डबल और प्लस सेवन, लोवेस्ट मार्क्स का डबल और प्लस सेवन, ये हाईएस्ट स्कोर के बराबर है। और ये भी बता दिया टीचर ने कि जो हाईएस्ट स्कोर है वो 87 है। तो इन दो बातों से हमारी इक्वेशन तैयार हो जाएगी। तो देयरफॉर ये जो टू एल प्लस सेवन है ये हाईएस्ट स्कोर है, और हाईएस्ट स्कोर कितने के बराबर है, 87 के बराबर। बस बन गई इक्वेशन। अब यहां से इक्वेशन में से एल की वैल्यू निकाल देंगे, वही हमारा लोवेस्ट स्कोर होगा। सॉल्व कर देते हैं। तो यहां पे एल के पास एक तो ये प्लस में सेवन है और एल के पास मल्टीप्लाई में टू है, तो पहले प्लस और माइनस वाली चीज को मूव करते हैं। तो two L as it is रहेगा, 87 एज इट इज रहेगा, ये प्लस सेवन पहले इधर जाएगा तो माइनस हो जाएगा, क्योंकि प्लस है ना तो इसका उल्टा माइनस हो जाएगा। तो टू एल की वैल्यू हो जाएगी 87 में से सेवन माइनस किया तो 80 आ गया। यहां पे अब एल की वैल्यू निकालनी है तो एल को अकेला छोड़ना है, तो L is equal to eighty, L के पास क्योंकि टू मल्टीप्लाई में है तो ये इधर जाएगा तो ये डिवाइड में चला जाएगा, तो एल की वैल्यू आ जाती है 80 को 2 से डिवाइड कर लेंगे तो ये 40 आएगा, यानी कि लोवेस्ट स्कोर, तो इसका जो आंसर आएगा therefore lowest score is equal to 40 marks, यानी क्लास में जो सबसे कम नंबर आए हैं ना वो 40 मार्क्स हैं। वेरीफाई आपको करा देता हूं। टीचर कह रही है कि जो सबसे कम नंबर है उसका डबल, यानी कि 40 का डबल 80 हो गया, और उसमें 7 प्लस तो 87 हो गया, और हाईएस्ट स्कोर 87 के ही बराबर है। तो ये फर्स्ट पार्ट का आंसर हुआ।
चलिए पार्ट बी देखते हैं। पार्ट बी में in an isosceles triangle, isosceles triangle के अंदर the base angles are equal, जो बेस एंगल्स हैं वो बराबर हैं। पहले आइसो, आइसोस्केलस एंगल समझ लीजिए। आइसोस्केलस वो एंगल ट्रायंगल होता है, आइसोस्केलस ट्रायंगल वो होता है जिसकी दो साइड्स बराबर होती हैं। जो साइड्स बराबर होती हैं उनके एंगल्स सामने वाले बराबर होते हैं। अब ये जमीन पे टिका हुआ है तो ये इसका बेस हो गया और ये दोनों एंगल्स जो हैं ये बराबर होंगे। The vertex angle is 40 degree और वर्टेक्स एंगल वो बोला जाता है जो ऊपर की तरफ होता है, यानी ये वाला, तो ये हो गया है 40 डिग्री का। What are the base angles of the triangle, तो बताइए बेस एंगल्स का जो मेजरमेंट है वो क्या होगा। आइसोस्केलस ट्रायंगल के अंदर ये इसका बेस हो गया, ये दोनों बेस एंगल्स हो गए, ये दोनों बराबर हैं, तो इन दोनों को कुछ लेट कर लेते हैं। मैंने यहाँ पे let either base angle is equal to B, मैंने इन एंगलों को बी मान लिया क्योंकि दोनों बराबर है ना, इसलिए ये भी बी और ये भी बी। वर्टेक्स एंगल दे रखा है 40 डिग्री का, तो बताइए बेस एंगल कितने कितने डिग्री के होंगे। अब तीनों एंगल्स आपके सामने हैं, ये बी, ये बी और ये 40, और हम जानते हैं कि ट्रायंगल के तीनों एंगल्स का सम होता है 180 डिग्री, तो यही लिखेंगे हम, therefore B plus B plus 40 is equal to होगा 180 डिग्री। ये डिग्रीज में है सारा, रीजन चाहे तो लिख सकते हैं, sum of angles of a triangle is 180 degree. अब b plus b हो गया है टू बी, यहाँ पे प्लस का 4 लिखा, 40 लिखा हुआ है, is equal to 180 degree. ये बन गई है इक्वेशन। अब इसमें से b की वैल्यू निकालनी है, वही बेस एंगल होगा। तो पहले तो प्लस 40 को इधर ले जाएंगे, तो टू बी एज ऐसा ही रहेगा, ये 180 डिग्री, ये प्लस का इधर जाके माइनस हो जाएगा, तो two B is equal to minus करेंगे इसे तो 140 डिग्री आ जाएगा। अब b की वैल्यू निकालनी है तो b को अकेला छोड़ देंगे, और क्योंकि b के पास 2 जो है ये मल्टीप्लाई में है तो दूसरी तरफ जाएगा ये 140 के पास, तो ये डिवाइड में चला जाएगा, तो b की वैल्यू आ जाएगी 140 को 2 से डिवाइड कर देंगे तो ये 70 डिग्री आ जाएगा। यानी जो दोनों के दोनों बेस एंगल्स हैं ना वो 70 70 डिग्री के हैं, तो हम आंसर भी लिख देंगे, देयरफॉर ईच बेस एंगल या either base angle, either base angle is equal to 70 degree. ये बी पार्ट हुआ। चलिए सी पार्ट देखते हैं। सी पार्ट के अंदर कहता है Sachin scored twice as many runs as Rahul.
दो प्लेयर हैं, राहुल है और सचिन है। सचिन राहुल से ट्वाइस, ट्वाइस का मतलब है डबल, डबल रन स्कोर कर रहा है। Together their run fell short, fell too short of a double century. जब उन दोनों के रन को जोड़ा गया, टुगेदर मतलब दोनों को जोड़ा गया, तो डबल सेंचुरी से दो रन कम रह गए। टू शॉर्ट का मतलब है कम पड़ गए। तो how many runs did each one score, तो बताइए उन दोनों ने अलग-अलग कितना स्कोर किया। अब देखिए यहाँ पे जो सचिन है वो डबल रन स्कोर्स कर रहा है, ट्वाइस का मतलब है डबल, तो राहुल उसके आधे कर रहा है, तो राहुल को मैं एक्स मान लूंगा। जो रन राहुल स्कोर करेगा ना उसे मैं एक्स मान लेता हूं। Let runs scored by Rahul is x. जब राहुल एक्स रन स्कोर कर रहा है then runs scored by Sachin, तो सचिन के रन्स कितने होंगे, इसके ट्वाइस, ट्वाइस का मतलब है डबल, यानी कि टू एक्स। अब अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन ये दिया हुआ है कि जब इन दोनों के रन्स को साथ लिया गया तो जो आंसर आया वो डबल सेंचुरी से दो रन कम पड़ गए। अब डबल सेंचुरी से दो रन कम पड़ गए यानी कि 198 आए दोनों के मिलके, तो ये 198 हो गया। बस ये सिंपल सी इक्वेशन बन गई है। यहाँ पे सिंप्लीफाई करूं तो टू एक्स और एक्स हो गया है थ्री एक्स और is equal to 198। अब मुझे एक्स की वैल्यू निकालनी है, एक्स को मैं अकेला छोड़ दूंगा। 198 के पास ये जो 3 है ये डिवाइड में चला जाएगा क्योंकि यहाँ मल्टीप्लाई में है। डिवाइड कर लेता हूँ 198 को, 3 से डिवाइड करेंगे तो थ्री सिक्स जार हो गया है 18, ये 1 और ये 8, ये थ्री सिक्स जार फिर से 18 हो गया, तो x is equal to 66। अब x की वैल्यू 66 आई है और x किसको लिया हुआ है मैंने, राहुल को, तो राहुल ने कितने रन स्कोर किए हैं, 66। अब अपना आंसर लिख देते हैं, तो रन्स स्कोर्ड बाय राहुल वो ले रखे हैं हमने x और उसकी वैल्यू आई है 66। अब सचिन के भी लिखने हैं, देयरफॉर रन्स एंड लिखूंगा मैं यहाँ पे, and runs scored by Sachin वो कितना है, x का डबल यानी कि टू एक्स, तो 2 से मल्टीप्लाई कर देंगे 66 को, कर लेते हैं मल्टीप्लाई, 66 टू ज़ार, सिक्स टू ज़ार ट्वेल्व का टू वन, ये ट्वेल्व और वन थर्टीन, one hundred thirty two, one hundred thirty two, यानी राहुल ने 66 रन स्कोर किए हैं और सचिन ने उसके डबल 132 रन स्कोर किए हैं। क्वेश्चन खत्म। तो इस वीडियो में बस इतना ही। नेक्स्ट क्वेश्चंस के लिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।